हेलो गाइज के रोल में आप साही का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पतनली का एक बहुत ही बेतरिन पोड़क्ट है जिसका नाम है पतनली ओट्स तो आज हम इसके फायदे के बारे में और इसे किस तरह सही तरीका से परियोग में लिया जाए ताकि यह ज़्यादा अच्छे से काम करें और यह जो पतनली ओट्स है यह किस तरह का पोड़क्ट है तो इन सारी चीज़ों पर मैं आपको अच्छे से जनकारी देने बाला हूँ तो आप मेरे साथ वीडियो के अंतक बने रहें ताकि आपको इस परड़क्ट के बारे में आपको अच्छे से जनकारी मिल सके तो वीडियो शुरू करने से पहले स्वास्त के परती जागुप रहने के लिए सब्स्प्राइब कीजिए हमारा चैनल क्यों रॉल और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को दवाना ना भूले ओट्स जो बजार में अलग अलग तरह से कई फ्लेवर्स में उपलब्द होते हैं समानता ओट्स के सेहत के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है जैसा आप सभी जानते होंगे कि ओट्स जो है हमारे हिल्थ के लिए कितने अच्छा मना जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह जो आपकी तोचा और सौंद्वर के लिए भी यह बहुत लाबदायक होता है यदि आप नहीं जानते हैं तो हम आपको इस वीडियो के मादम से हम आपको पतनली ओट्स से जो कि इसके 10 फाइदे के बारे में आपको बतलाने का पर्यास में भरपूर ओट्स आपके नर्वर सिस्टम के लिए बहुत फाइदे मंध होता है और आपको स्वर्ष्थ बनाये रखने में मदद करता है तो यह जो हैं इसके पहले फाइदे हो गये और अगर हम इसके दूस्रे फाइदे के बारे में बात करें तो होट्स खाने के बाद तो दूसरे फाइदया है ओट्स में पाए जाने वाला इनोजी टॉल रख्त में बसा के अस्तर को नियंतरित करता है और उसे बढ़ने नहीं देता है या सजिर में उपस्तित अतेरिक्त बसा को भी कम करता है तिसरा फाइदा ओट्स से पेट समंदी रोगों में भी काफी लाब देता है या कब्ज को दूर कर पेट खराब होने की समस्या से निजात दिलाने में सहायक है चोठा फाइदा प्रती दिन अपने नास्ते या खाने में ओट्स को सामिल करने से डाइबिटीज की समस्या में भी लाब होता है क्योंकि यह इंसुलीन के अस्तर को नियंतित रखने में सहायक होता है तो फ्रेंट्स आप सभी ने जाना कि यह जो है डाइबिटीज पैसेंटों के लिए यह जो ओट्स है कितने फायदे मांद होते हैं क्योंकि इसमें जो है इंसुलीन के अस्तर को नियंतित करने में यह बहुत ही सच्छम है यह जो ओट्स है यह इंसुलीन को मतलब कंट्रोल पुरी तरह से कर देता है इसलिए जा डाइबटीज परेसेंट के लिए यह एक बहुत ही बेतरी जो कि उनको सेवन करना चाहिए पाच्मा फाइदा आपकी तवचा को खुबसूरत मनाने के लिए ओट्स आपकी मदद कर सकता है इससे बना फेज स्पाइक चेहरे पर लगाने से तवचा को मल और सुर्ष्ट बनती है और अगर आप इसे अपने चेहरे पर भी लगाते हैं तो आपको इस चेहरे पर भी साथ आपके सहीर में उर्जा संचार करता है और यह बजन कम करने में बेहद लाप्रद है यानि जो लोग मोटे हैं जिनका बजन काफी ज्यादा है तो अगर आपको बजन घटाना हो तो आप सुबह साम ओट्स है जो की आप इस्तमाल में ले ताकि आपका जो बजन है वो कम हो सके हैं तो साथ मा फायदा कैंसर से बचाव के लिए 50 प्रयूग किया जा सकता हैं स इसके परियोक से ईड़े रोग होने का भी खत्रा कम होता है क्योंकि यह उड़े की धनिया में बसा को जबने से रुकता है अगला फाइदा सहीर में गर्मी बढ़ने के कारण होने वाली वोर्स फाइद्य वक्यष्ट के प्रक्रihيم वॉ सबस्याओं यह मानना जहते हैं यह सब्रकूर्ण जाहिए उसके 세सा बत्सुरत को प्रकूर्ण चालिक वो पुरित्रा से ठंडी रहेगी और आपके पेट के लिए भी है सही चीज़ है अगला फाइदा जो की नुमा फाइदा है रूखी तोचा या एकजीमा जैसी तकलीप में भी ओट्स सायक होता है ओट्मील बात लेने से तोचा की जलन समापत होती है और उखापन भी खत्म हो जाती है अगला फाइदा जो की दस्मा फाइदा है ओट्स को दूद में मिला कर बनाए गए स्क्रब का पर्योग करने से तोचा की चमक बढ़ जाती है और तोचा लंबे समय तक जबा और खुबसूरत दिखाए देता है तो फ्रेंड्स आप सभी ने जाना की पतनली ओट्स जो की है इसके खाने के बाद भी इसे कितने सारे फायदे हैं और इसे अगर आप चेहरे पे लगाते हैं या आप अपने स्कीन पे इसको यूज मेलेते हैं तो भी इसके आपको बहुत सारे फायदे आपको देखने को मिल सकते हैं तो मैं आपको अब बतलाता हूँ कि एक से कितने प्राइज सघांवे तो जैसा कि आप के आप देख पा रहे होगे आपको वीडियो में दिखाई दे रही होगी यह जो का प्राइज स्की प्राइज elastic रुपी जय नि कि देखिए इसमें लाइसेंस नंबर है जो कि प्रताई से प्लूग्ड है कि लाजवा पोड़क्ट है पतनली का ओट से यह काफी तेस्टी होती है कि देखिए मैं अच्छे से दिखाने का परियास करता हूं लिखे बिनिफीट्स आप ओट में इसमें कुछ कुछ चीजे जो है दिया गया है इसके फाइदेक बारे में जिसे की लिखा गया है हेल्फ रिड्यूस कोलेस्ट्रोल जिसा कि आप सभी ने जाना कि अपकोलेस्ट्र और बजंशन को मींटन करने काम करती इंपरूप सेघीस्ट्र जो आपके डाजेशन होते हैं यानि आわか SEASI which the digestive system होता है उसको यह इंपरूब करता है यानि उसको मजबूत पर्दान करती आ कि यह जो पतंदी और से बनाया गया है इसमें कितने सारे कम पोजीशन है क्या क्या डाल कर यह पतंदी ने इस पोड़र को त्यार किया है तो मैं अब इसके बारे में आपको बतला दता हूं इसमें इनर्जी जो की के सियल है जो की 411 यानि 411 कर रहा है इनर्जी फॉंस फाइड के सियल 95 है प्रोटीन 12.1 है कार्भ हाइड़ेट 66.9 है और इसमें सुगर जो की सुक्रोज 0.9 है और डायट्री फाइबर जो की है 10.0 है शोलूबल फाइबर 4.3 है इन्सोलूबल फाइबर 5.7 है इसमें टोटल फाइड जो है 10.5 है से चुर और मोनो अनसेटरेट फैटी एसिड है 4.7 और पोली अनसेटरेट फैटी एसिड है 3.9 और ट्रांस फैटी एसिड है 0.00 एन्या young इसमें ट्रांस फैटी एसिड बिल्कुल भी नहीं है कोलेस्टॉल भी 0 है और सोडियεται जो की एमजी है 5.3 है तो मैंने जो भी कम पोजिशन आ उसके बारे में मैं आपको बत लाया देखिए हाव टू प्रिपेर यानि आप इसे किस तरह इसे त्यार करकर आप इसे यूज में ले सकते हैं तो जिसा कि बत लाया गया है टेक हाप कप 40 ग्राम सब ओर सीना कुछिंग पैन यानि आपको कि निकल लेना है और उसे आप घुकिंग पैन में डू Samuel और सीनल उसे और ऊफको लुंछ फार देना है और उसे यानि अफनी स्टॉघ यानि जार यानि चीनी को भी ड्याल देना है और उसे वाल कर देना है कितना तीन से और आप तीन से पाच मिन्ट करने के बाद आप इसे सेवन कर सकते हैं आप इसे यूज में ले सकते हैं तो आपको यह जो है ओच कि आपको देखने को मिलेंगे तो फ्रेंड मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको पतनली ओडस के बारे में पूरी तरह से जनकारी देने का प्रियास क्या हुं इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि पतनली ओर्ड स labor was a profit और इसके का क्या फाइड आ मिलें और इसे आप विजाए तक एक विज को फाइदे देखने को मिलड क्या प्रियास क्या हुँ व्ह Bent पसंद आई होगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब और दोस्तों साथ शेयर करना ना भूलें तो आप से अन्रोध है कि आप मेरा साथ दें ताकि मैं इस तरह का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा रह तो अगर आपको इस तरह से कोई भी समंदित वीडियो चाहिए तो आप नीचे कोमेंट बॉक्स में कोमेंट करें और मुझे बतलाएं कि आपको कौन से टॉपिक के बारे में वीडियो चाहिए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में जहूर आपके लिए वीडियो लाँगा फिर मिलते हैं इसी तरह के वीडियो के साथ